हेलो फ्रेंज्स मैं हो देपका मैरूम टेक से और आज फिर से हम आ गए है टेक गपशप लेकर और काफी एक इंट्रस्टिंग हैंसेट के साथ जो है मोटरोला वन पावर यह बहुत ही जल अगले ही हफ़ते 24 सेप्टेंबर को इंडिया में रिलीज हो रहा है और आए फे बर्लेंड में यह अलड़ी दिखाया गया था इस वीडियो में बात करते हैं मोटरोला वन पावर के स्पेक्स के बारे में और आपको क्यों इसका वेट करना चाहिए पहले चीज इसके बारे में बात करेंगे वह है डिस्प्ले मोटरोला के डिस्प्ले काफी बढ़िया होते हैं ब्राइट होते हैं क्रिस्प होते हैं और इस बार मोटरोला वन पावर में आपको देखने को मिलेगा 6.2 इ और नॉच के अंदर आपको मिलेगा फ्रांट कैमरा, येरपीस और साथी सेंसर्स और नॉच होने की वज़े से इसका एस्पेक्ट रेशियो भढ़ जाएगा 18.7 इस्टू 9 का एस्पेक्ट रेशियो यहां पर हमें देखने को मिलेगा तो उस वज़े से ये Motorola के बाकी पुरानी handsets से थोड़ा अलग दिखने वाला है और साथी आपको यहां पर मिल जाती है एक metal unibody जिससे की phone की durability काफी अच्छी हो जाती है और साथी यहां पर को splash proof वाला screen मिलता है जो इस phone का major highlight होने वाला है वो है इसकी battery वन नाइंटी एट ग्राम का करीब यह handset होगा और इसकी बड़ी बैटरी होगी 5000 mAh वाली तो जितने भी अभी तक notch वाले phones आये हैं तो उसमें हमें इतनी अच्छी बैटरी किसी की देखने को नहीं मिली है 5000 mAh की तो यह इस handset के लिए इसकी एक major usp की काम करेगा साथ ही आपको यहाँ पर C-type charging वाला port मिल जाता है तो motorlock के हिसाब से यह phone अराम से देट से दो दिन एक average usage में चल जाएगा जहां तक software की बात करें तो इस phone में आपको देखने को मिलेगा android one याने की stock android, pure android कई यह लोगों को यह बहुत पसंद होता है क्योंकि यह clutter free होता है और इसमें third party apps बहुत कम होते हैं तो काफी clean लगता है और साथ ही आपको मिल जाते हैं regular updates और काफी सारी unlimited storage space यह जो इसमें android देखने को मिलेगा वो होगा android oreo 8.1 और क्यूंकि इसमें stock android आपको देखने को मिल रहा है तो उस वज़े से update बहुत जल्दी आएगा तो android pi की update भी आपको बहुत जल्दी मिल ही जाए प्रोसेसर भी इसमें डीसें ही है जो की नॉर्मली हमें सारे mid-range phones में आ एंड गेम्स के लिए भी और साथ ही इसमें Adreno 509 का GPU आपको देखने को मिलेंगे जो की बात करते हैं camera की तो आपको बात करते हैं camera की तो आपको back में dual camera वाला setup मेलेगा 16 प्लस 5 megapixel और जो primary 16 megapixel वाला लेंस है उसमें आपको अपार्चर मेलेगा f1.8 और जो 5 megapixel वाला sensor है वो ह सेंसर सेल्फी camera की बात करें तो सेल्फी में आपको 12 megapixel का front camera मिलेगा जिसमें अपार्चर होगा f2.0 का तो camera setup भी आप कह सकते हैं आपर decent मिल रहा है बात करें variants की कि इसमें कौन-कौन से variants आएंगे तो इसमें 3 प्लस 32 GB वाला variant आएगा 4 प्लस 64 वाला अभी variant आएगा और हो सकता है कि 6 GB वाला variant भी आजाए वो हमें launch के दिन ही पता चलेगा क्यूंकि इंडिया से बाहर तो 6 GB के क्यूंकि इंडिया से बाहर तो 6 GB वाला variant आया है पर इंडिया में आएगा कि नहीं वो अभी confirm नहीं है आते हैं लास्ट टॉपिक पर जो है pricing तो यहां पर pricing Motorola के लिए बहुत ही important है इसका aggressive price पे launch करना क्यूंकि इस range में इस तरीके के प्रोसेसर के साथ और specs के साथ काफी सारे handset already market में है और आते ही जा रहे है इस festive season में अगर Motorola इसे 17,000 से लेके 22,000 के बीच में launch करता है तो यह Motorola के लिए अच्छा रहेगा मगर जो इसका इंडिया से बाहर प्राइज लाँच हुआ था वो था 299 यूरो का जो की 25,000 का range है पर इंडिया में शायद Motorola को इसे 22,000-23,000 से जादा में launch नहीं करना चाहिए तो इस Tech Up Shuffle एपिसोड में इतना ही बहुत जल्दी ही हम आपको Motorola One Power के launch event कवर करके उसका first hands on का वीडियो यहाँ पर देंगे तो तब तर के लिए इस वीडियो को like और share ज़रूर करें और चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें Thank you and bye